नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सत्यम बर्मा आप देख रहे हैं टेक्निकल फ्रेंड फोर ब्लाइंड यूटूब चैनल दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप से बहुत अच्छे टॉपिक पे बात करने वाला हूँ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने टॉक बैक का जो आपका टॉक बैक जब भी आप किसी भी एप पे या कहीं भी क्लिक करते हैं तो बोलता है डबल टैप टू एक्टिवेट ठीक है आप चाहते हैं ये डबल टैप टू एक्टिवेट ना बोले तो आप वो कैसे कर सकते हैं यह ट्रिक बहुत से द्रिष्ठीन भायों को पता है लेकिन जिनको नहीं पता है ये वीडियो उनके लिए है वो इस चीज को जानें कि ये कहां से ओफ होता है मैं आपको सिंपल सी छोटी सी ट्रिक बताऊंगा उसके माध्यम से आप ये जान सकते हैं ठीक है बहुत ही आसान इसको करना और देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मेरा होम बटन है तो ये बोला है double tap to activate ठीक है लेकिन मैं जब इसको कर दूँगा तब ये नहीं बोलेगा double tap to activate इससे क्या होता है दोस्तों ये double tap to activate बोलता है तो हमको कुछ अच्छा नहीं रखता है इससे थोड़ी सी प्रोब्लम होती है और का इंबेस्ट भी हमारा होता है इससे अच्छा क अच्छा सकते हैं हला कि बहुत से लोह को मैंने फ fingerna बता चौक रहा है लेकिन जिन लों को नहीं लेकिन उनके लिए रहा हूं ठीके फ्रेंड्स वीडियो वह очень ठोटी आपके लिए जाला कुछ करना आए आपको अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेर और चेनल को सब्सक्राइब जो कर लीजेगा इतनी आपसे मेरी रिक्वेस्ट है तो जा टाइम ने जती हो चलिए श्रू करते हैं सबसे बड़े दोस्तों आपको क्या करना जो कि सभी लोग जानते हैं आप अपनी स्कीन पर एल बनाईए और यहां पर आपको चबना है टॉक बैक सेटिंग में क्लिक करना है तो यहां पर मैंने क्लिक किया यहां पर आपको यह उपको क्या है इसको आपको आपको कर देना है और आपको कुछ भी नहीं करना है ठीक है आप इसको off कर देंगे आप देखिए यह आपका off हो गया है तो यहाँ से क्या है आप देखिए मैं on कर दिया मैंने दुबारा से off कर देखिए देखिए आप home बटन सिर्फ बोला यह निए बोला इक डबल टैप to activate ठीक है इससे हमाँ समय की बच्छत होती है तो इस तवीके से आप इसको यहाँ से बंद कर सकते हैं तो बहुत ही छोटी सी वीडियो थी है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आपको को सुझाओ हो तो हमें कमेंट के जिरू बता है चनल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन पर क्लिक करें मिलते दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद